डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कुंभ यानी कि एक्वेरियस के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में मैं साल 2023 की 26 सकारात्मक भविष्यवाणियों के बारे में बात करूंगा। सकारात्मक भविष्यवाणियां ये टॉपिक मैंने इसलिए चुना है क्योंकि मैं चाहता हूं कि नव वर्ष का आगमन जो आपके लिए हो वो उत्साह के साथ हो, वो सकारात्मकता के साथ हो। एक बहुत ही ऑब्वियस सी बात है कि जीवन में पॉजिटिव नेगेटिव दोनों होते हैं, तो जब पूरे साल का राशिफल बनाऊंगा तो उसमें दोनों चीज़ें बताऊंगा। लेकिन इस वीडियो के बनाने का औचित्य बस इतना ही है कि जब हम एक नई चीज़ की शुरुआत कर रहे हैं, एक नए साल की शुरुआत कर रहे हैं, तो आप सबके जीवन में एक सकारात्मकता है। राहु, केतु, बृहस्पति, शनि, ये चार ग्रह हैं जिनके इर्द गिर्द सारे बड़े इवेंट्स होते हैं। तो ये जो 26 भविष्यवाणियां हैं, 26 सकारात्मक भविष्यवाणियां हैं, ये इन चार ग्रहों के आसपास ही होंगी। तो शुरुआत करते हैं कुंभ के लिए साल 2023 की 26 सकारात्मक भविष्यवाणियों का। सबसे पहले हम शनि महाराज की ही बात करेंगे क्योंकि सबसे पहला राशि परिवर्तन उन्हीं का होगा। 17 जनवरी 2023 को शनि महाराज कुंभ में आ जाएंगे। तो पहली भविष्यवाणी, क्योंकि कुंभ आपका लग्न है, आपका प्रथम स्थान है, तो जब शनि महाराज यहाँ पे आएंगे तो आपके लिए एक तो राजयोग बनेगा क्योंकि केंद्र के स्वामी केंद्र में है। दूसरा महापुरुष योग बनेगा जिसको सस कहते हैं। तो महापुरुष और राजयोग, इन दोनों का साथ आपको पूरे साथ पूरे साल अवश्य मिलेगा, जहां से सकारात्मकता आती हुई ही दिख रही है। दूसरी भविष्यवाणी, कॉन्फिडेंस और स्टेबिलिटी दोनों में ही बढ़ोतरी होगी। जब लग्न के स्वामी लग्न में आते हैं तो कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है और जीवन आगे बढ़ता है। और आपके देखिए लग्न के स्वामी तो 30 साल बाद आते हैं। अभी जब 2023 में आएंगे, इसके बहुत सालों बाद जाके आपके लग्न में वापस आएंगे। तो ये एक गोल्डन पीरियड होता है। जो ग्रह धीरे चलते हैं, जब उनके लग्न के स्वामी लग्न में आते हैं, त्रिकोण में आते हैं, तो अच्छा पीरियड जाता है। तो कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, स्टेबिलिटी बढ़ेगी। तीसरी भविष्यवाणी, क्योंकि शनि महाराज आपके लिए 12वें स्थान के स्वामी हैं, तो अगर फॉरेन यात्रा करना चाहते थे, विदेश से कोई काम था, कुछ भी बाहर से संबंधित कार्य के लिए आप देश से बाहर जाना चाहते थे, तो उसके लिए साल 2023 बहुत अच्छा है। चौथी भविष्यवाणी, अगर आप एमएनसी से जुड़ा कोई काम करते हैं, फॉरेन से संबंधित कोई काम करते हैं, तो भी बहुत ज़्यादा ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। आपका जॉब या बिजनेस अगर फॉरेन रिलेटेड है तो साल 2023 बहुत सारी अच्छी आपको न्यूज़ अवश्य प्राप्त होगी।
पांचवी भविष्यवाणी, तीसरी दृष्टि यहाँ पर बैठकर तीसरे स्थान पर, तीसरा स्थान साहस पराक्रम का स्थान। जब लग्न के स्वामी साहस के स्थान को देखेंगे तो क्या बढ़ेगा? साहस बढ़ेगा। और व्यक्ति के जीवन में जब साहस आता है तो वो आगे ही बढ़ता है। आज के जीवन में साहस बहुत ज़रूरी होता है। तो साल 2023 आपके साहस में भी बढ़ोतरी होगी, पराक्रम में, कॉन्फिडेंस में, हर चीज़ में बढ़ोतरी होगी। छठी भविष्यवाणी, क्योंकि तीसरा भाव यात्रा का स्थान है, लग्न के स्वामी का इन्वॉल्वमेंट हो गया, तो साल 2023 में बहुत सारी आप शुभ यात्राएं करेंगे। अब वो शुभ यात्राएं आपके आ, काम से रिलेटेड भी हो सकती हैं, धर्म से रिलेटेड भी हो सकती हैं, लेकिन यात्राएं होंगी जो सुखद होंगी। सातवीं भविष्यवाणी, सातवीं दृष्टि सातवें स्थान पर, सातवां स्थान शादी का स्थान, तो शादी के योग आपके लिए बहुत आराम से बनेंगे। आठवीं भविष्यवाणी, दोबारा सातवीं दृष्टि सप्तम भाव पे ही है, बिजनेस का स्थान भी है, लग्न के स्वामी की दृष्टि हो गई सप्तम पर। मैं कई बार बता चुका हूँ, जब भी लग्न के स्वामी का साथ मिलता है तो वहाँ से प्रोटेक्शन मिलता है, ग्रोथ होती है। तो बिजनेस में ग्रोथ साल 2023 में कुंभ लग्न या राशि के जातकों के लिए 100%। नवी भविष्यवाणी, सोशल लाइफ बढ़ेगी। अगर आप सोशल वेलफेयर का काम करना चाहते हैं, आप कोई पब्लिक से जुड़ा काम करना चाहते हैं, आप पॉलिटिक्स में एंटर करना चाहते हैं, कई कुंभ लग्न या राशि के जातक होते हैं जिनका पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट होता है शनिदेव के कारण, तो पॉलिटिक्स में एंट्री के लिए भी साल 2023 अच्छा है। दसवीं भविष्यवाणी, दसवीं दृष्टि प्रथम स्थान में बैठकर कहाँ रहेगी? दसवें स्थान पर। कहाँ का स्थान है वो? करियर का। तो करियर में ग्रोथ 100% साल 2023 में आप अनुभव करेंगे। बृहस्पति महाराज पे चलते हैं, वो आ जाएंगे मेष में, आपके लग्न या राशि से बना तीसरा स्थान, और ये होगा 22 अप्रैल 2023 को। तो ग्यारहवीं भविष्यवाणी ये भी बता रहा है कि जीवन आगे बढ़ेगा, वो यात्राओं के द्वारा हो या ओवरऑल आपके जीवन में बहुत कुछ नया होगा जो आपके पूरे जीवन को एक यात्रा की तरह आगे लेके जाएगा। बारहवीं भविष्यवाणी, आपके स्किल्स बढ़ेंगे, स्किल डेवलपमेंट पर आप ध्यान देंगे और व्यक्ति के पास जब स्किल्स आते हैं उसके पास कॉन्फिडेंस आता है, वो आगे बढ़ता है। तेरहवीं भविष्यवाणी, आप जीवन में बहुत कॉम्पिटिटिव रहेंगे। ये तो तीसरा भाव है, ये आ, साहस का भाव है, और जब बृहस्पति आते आते हैं तो यहाँ पे साहस के साथ मैनेजमेंट भी आ जाता है, तो बहुत कॉम्पिटिटिव रहेंगे। एग्रेशन को छोड़कर आप एक अथॉरिटी के साथ, एक आ, आगे बढ़ने की ललक के साथ आगे बढ़ेंगे। चौदहवीं भविष्यवाणी, जैसे मैंने अथॉरिटी की बात करी, आपके पूरे जीवन में अथॉरिटी रहेगी, आपके निर्णय लेने की क्षमता, आपकी चीज़ों को सोचने की क्षमता, उसमें हर चीज़ में अथॉरिटी का अनुभव आप करेंगे। पंद्रहवीं भविष्यवाणी, पांचवी दृष्टि कहाँ पे रहेगी? सप्तम स्थान पर। दोबारा शनि महाराज की भी दृष्टि है, बृहस्पति की भी है, यानी कि शादी के लिए तो कुंभ के लिए जो साल 2023 है बहुत अच्छा है। सोलहवीं भविष्यवाणी, फॉरेन बिजनेस कोई आपका है, फॉरेन ट्रेड कोई आपका है, आपके लिए साल 2023 बहुत अच्छा है। सत्रहवीं भविष्यवाणी, क्योंकि सप्तम दृष्टि बृहस्पति की भाग्य स्थान पे होगी और भाग्य के खुद कारक हैं, तो जब वो भाग्य स्थान को देखेंगे तो भाग्य में भी वृद्धि होगी। अठारहवीं भविष्यवाणी, क्योंकि नवे भाव पर दृष्टि रहेगी तो बहुत सारी तीर्थ यात्राएं आपको बृहस्पति 2023 में अवश्य करवाएंगे। उन्नीसवीं भविष्यवाणी, नवी दृष्टि कहाँ रहेगी? इच्छा के स्थान पर, ग्यारहवें स्थान पर, तो इच्छा पूर्ति आपकी साल 2023 में बहुत सारी होने वाली है। कई ऐसी इच्छाएं पूरी होंगी जिनके बारे में शायद आपने उम्मीदें छोड़ दी थी। बीसवीं भविष्यवाणी, ग्रोथ की अपॉर्चुनिटीज आएंगी। ऐसी अपॉर्चुनिटीज आपके पास साल 2023 में आएंगी जो आपके पूरे जीवन को एक नई राह, एक नई डायरेक्शन दे सकती है। राहु महाराज पे चलते हैं। 30 अक्टूबर 2023 को राहु अपना राशि परिवर्तन करेंगे। वो कहाँ आएंगे? पाइसेस में, क्योंकि उल्टा चलते हैं, अभी मेष में है तो उल्टा चलते हैं तो मीन में आ जाएंगे। ये होगा 30 अक्टूबर 2023 को, जैसा मैंने बताया। तो 21वीं भविष्यवाणी, क्योंकि धन स्थान में है, दूसरे स्थान में है, तो धन आपका अवश्य बढ़ेगा, अचानक से बढ़ेगा। 22वीं भविष्यवाणी, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी से लाभ होगा, वसीयत से लाभ होगा, इनहेरिटेंस से लाभ होगा। 23वीं भविष्यवाणी, अगर आपने इन्वेस्टमेंट कहीं पर करके रखी थी तो उससे भी अचानक लाभ आपको साल 2023 में अवश्य होगा। केतु महाराज पे चलते हैं, वो वर्गों में आ जाएंगे, वो भी उल्टे चलते हैं, अभी तुला में है तो वो वर्गों में आ जाएंगे और आपके लिए वो आएंगे आठवें स्थान पे। तो 24वीं भविष्यवाणी, ऑकल्ट साइंसेस जितनी भी होती है, तंत्र मंत्र साधनाएं, ज्योतिष, इन सब के प्रति आपका जो अट्रैक्शन है वो ज़्यादा रहेगा, आप ये सब सीखने का प्रयास करेंगे। 25वीं भविष्यवाणी, कोई भी साधना करने के लिए सबसे अच्छा स्थान है, सबसे अच्छा समय है ये, क्योंकि आठवां स्थान व्यक्ति को अंदर लेके जाता है, अंतर्मुखी बनाता है एक तरह से। तो साधना वही लोग कर पाते हैं जो अंतर्मुखी होते हैं, जो अपने आप से संतुष्ट होते हैं। जो व्यक्ति बाहर की चीज़ों में खोया रहता है वो कभी साधना नहीं कर सकता। 26वीं भविष्यवाणी, मेडिटेशन। साधना मेडिटेशन में थोड़ा फर्क होता है, थोड़ा नहीं काफ़ी होता है। मेडिटेशन के प्रथम पड़ाव पर चढ़ने के लिए भी साल 2023 बहुत अच्छा है। तो ये थी मेरी 26 सकारात्मक भविष्यवाणियाँ कुंभ के लिए साल 2023 के लिए। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।